Good morning students, thank you very much आप लोगों के इतने अच्छे रिस्पॉन्सेज के लिए। और आप में से मुझे लगता है 90% लोगों का अब सबसे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहा है वो आ रहा है कि IAS Prelims 2022 के लिए क्या करें। आज हम काफ़ी शॉर्ट में एक कंप्लीट स्ट्रैटेजी डिस्कस करेंगे और उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि I myself cracked civil services prelims all 6 times, तो आप लोग मेरी स्ट्रैटेजी पे आंख बंद करके विश्वास कर सकते हैं। ओके, IAS Prelims 2022 complete and to the point strategy. What do I mean by complete and what do I mean by to the point? अगर आप आने वाले कुछ महीनों में इस पूरी स्ट्रैटेजी को फॉलो करते हैं तो आपको कुछ भी और करने की ज़रूरत नहीं है और आपका प्रीलिम्स 100% क्लियर होगा। सबसे पहले मैं सिर्फ एक बात ज़रूर बताना चाहूँगा कि प्री मेंस और इंटरव्यू में काफ़ी स्टूडेंट्स हैं जो they sometimes they keep focusing on mains and interview because most of the toppers and sometimes most of the coaching institutes suggest that people should prepare, uh, for mains first, ठीक है, then they, they, then they start, uh, preparing for pre. आपको सिर्फ मैं ये बता दूं, मेरे हिसाब से आई कैन गारंटी कि prelims is the most difficult and most important stage. अभी जनवरी ट्वेंटियथ मान के चल रहे हैं हम और फिफ्थ जून के अराउंड रफली प्रीलिम्स होगा। 20 जनवरी से लेके 5 जून तक आपके पास कितना टाइम है? रफली 4.5 मंथ्स। यकीन मानिए, those who are giving first attempt and even those who are giving second attempt, they don't have much time left. इसीलिए मैंने स्ट्रैटेजी को दो लो-, दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। फर्स्ट अटेम्प्ट यानी कि जिन लोगों की प्रिपरेशन अच्छी नहीं है फर्स्ट अटेम्प्ट, या फिर जो लोग कॉन्फिडेंट नहीं है, उन लोगों को अब किसी भी और चीज़ पे ध्यान नहीं देना है, किसी भी और चीज़ पे। हो सकता है कुछ कोचिंग वाले आपको प्रमोट करें कि राइटिंग स्किल्स कर लेते हैं, पहले ऑप्शनल पढ़ लेते हैं, पहले कुछ और कर लेते हैं, ऐसे कर लेते हैं। जो लोग ये करेंगे वो लोग अपने रास्ते को, प्रीलिम्स के रास्ते को वो डिफिकल्ट और इम्पॉसिबल बनाएंगे। अब जनवरी के बाद आपको सिर्फ और सिर्फ प्री करना है। किन लोगों को? जो लोग या तो फर्स्ट अटेम्प्ट के हैं या फिर कॉन्फिडेंट नहीं है। लेकिन कुछ लोग जो सेकंड अटेम्प्ट, थर्ड अटेम्प्ट के हैं, या फिर कुछ लोग जो बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट है अबाउट प्रीलिम्स, वो लोग अभी एक महीना और मेंस कर सकते हैं। लेकिन अब आपको अदरवाइज किसी भी कैटेगरी के लोग अब अफोर्ड नहीं कर सकते टाइम वेस्ट करना प्रीलिम्स के लिए। Prelims is the most difficult stage. अब बात आती है कि हमें शुरुआत तो अब कर देनी चाहिए। अब सेकंड पॉइंट आता है क्या करना चाहिए। बुक्स इतनी सारी हैं, इतना कंफ्यूजन है, तो फिर कैसे आगे बढ़ें? इसके लिए कुछ प्रायोरिटी है कि 100% करना है, कुछ है कि may be may not be. तो ये 7 एरियाज जो मैंने लिखे हैं ये 100% होना चाहिए, मिनिमम 3 टू 4 रिविजन्स। कैसे? These 7: polity, geography, modern history, economy, current affairs, environment, art and culture. These are must.
इसका मतलब है ये सेवन एरियाज पे आपको फोकस सबसे ज़्यादा करना है प्रीलिम्स के लिए। और अगर मैं ध्यान, अब आप थोड़ा लॉजिकली सोचिए, आपके पास साढ़े चार महीना है, ये सात चीज़ें भी अगर आपको करनी है और अगर एक एक चीज़ में ट्वेंटी ट्वेंटी डेज भी लग रहे हैं तो भी ट्वेंटी डेज लगेंगे, तो भी वन फोर्टी डेज हो रहे हैं जितना भी आपने पढ़ा है। तो अब आप देखो, कई बार क्या होता है, स्टूडेंट्स पढ़ता रहता है, हमने पॉलिटी पढ़ा, उसने टाइम को डिवाइड नहीं किया। जब आपने टाइम को डिवाइड नहीं किया तो you can not make a good strategy. लेकिन अब आपके पास साढ़े चार महीने हैं, साढ़े चार महीने में आप सब कुछ नहीं कर सकते हैं। पॉलिटी, ज्योग्राफी, ये चार पढ़ने के बाद करंट अफेयर्स, इन सबको करने के बाद आपको एटलीस्ट इतना हो जाएगा कि आपका स्कोर हंड्रेड परसेंट कह रहा हूं, फिफ्टी क्वेश्चन प्लस पक्का हो जाएगा इन्हीं से। मान के चलते हैं इन चार चीज़ों से अगर थर्टी क्वेश्चन भी आते हैं, फोर्टी क्वेश्चन भी आते हैं, मैं सिर्फ ये बोलना चाह रहा हूँ हम हर चीज़ अभी नहीं कर सकते, साढ़े चार महीने हैं हमारे पास, तो इनको हंड्रेड परसेंट करना है। जिनके पास टाइम है या जिनको इन चीज़ों में इंटरेस्ट है वो उनको करें, और जिन्होंने कर लिया है ये सब वो भी वो करें। लेकिन जिन्होंने अगर नहीं किया और जो कंफ्यूजन की स्टेज में है उनके लिए पहले ये करें, बाद में ये करें। सी सैट, क्योंकि सी सैट केवल क्वालिफाइंग है, इसलिए कुछ लोग यू, अगर आपका मीडियम इंग्लिश है तो आपका ऑलरेडी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन स्ट्रांग हो जाता है। अगर आप इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से आपका मैथ्स ऑलरेडी स्ट्रांग है, आपको सी सैट में वैसे भी केवल 67 मार्क्स लाने हैं 200 में से केवल, तो सी सैट में ज़्यादा फोकस नहीं करना है। लेकिन हाँ, कोई भी वन बुक मेरे हिसाब से T M H will be good. अगर आप सी सैट की एक बुक को वन वीक में एक बार भी अगर देखेंगे तो आने वाले पाँच महीनों में सी सैट आपका उतना जरूर हो जाएगा। और सी सैट के लिए एक चीज़ और मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करता हूँ, previous year questions, at least previous year five year five five year question. मैंने अक्सर देखा है यूपीएससी में सी सैट में सिर्फ नंबर्स चेंज करते हैं, अदरवाइज काफ़ी क्वेश्चन रिपीट होते हैं सी सैट में। तो कम से कम आपको पास होने लायक, क्योंकि इसमें वैसे भी क्वालिफाई करना है, इसलिए आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है सी सैट पे कम, इस एरिया पे कम, लेकिन करना है फोकस अगर एक बार आपने ये कर लिया। फिर है <clears throat> टेस्ट सीरीज करनी है या नहीं करनी और कितनी करनी है। देखो, कई बार ना आप लोगों का डिसीजन आप लोगों की वजह से नहीं होता है, कई बार आप लोगों का डिसीजन आपके फ्रेंड्स और कोचिंग वालों की वजह से होता है। अगर आपके फ्रेंड्स ने तीन टेस्ट सीरीज लगा रखी हैं तो आपको लगेगा आप पीछे ना रह जाएं। अगर कोचिंग वालों ने बोला है कि दो तीन टेस्ट सीरीज होनी चाहिए तो भी आपको लगेगा कि, मैं आपको बोलूँगा साढ़े चार महीने में क्या ये रियलिस्टिक है कि आप इतने ज़्यादा टेस्ट दे पाएँ? पहली चीज़, टेस्ट सीरीज देनी चाहिए या नहीं? तो मैं बोलूँगा हंड्रेड परसेंट देनी तो चाहिए ही चाहिए। उसके देने से बहुत फ़ायदा होता है, उसके देने से हमें क्वेश्चन की क्लैरिटी बढ़ती है, हमें आंसर पेपर देने की जो तरीके हैं वो पता लगते हैं, एक कॉन्फिडेंस आता है, एक एम्बियंस का पता लगता है और एक रेगुलरिटी बनती है जिससे हम पढ़ाई करना शुरू कर देते हैं और अच्छी। लेकिन कितनी करनी चाहिए? टेस्ट सीरीज करनी चाहिए मैक्सिमम वन और maximum two, not more than two test series. और फिर कितने टेस्ट करने चाहिए? मुझे लगता है टू और मैक्सिमम थ्री टेस्ट्स पर वीक।
यहाँ पे मैंने लिखा है टेस्ट सीरीज एंड टेस्ट। किसी भी स्टूडेंट को एक टेस्ट सीरीज या मैक्सिमम दो टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी चाहिए, या फिर ऐसा भी कर सकते हैं एक टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लीजिए और एक टेस्ट सीरीज किसी भी कोचिंग की वो आप घर पे लाके टेस्ट सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि प्री की टेस्ट सीरीज से कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो क्वेश्चन चेक आप कर सकते हैं आंसर शीट से। लेकिन और कितने टेस्ट, कुछ लोग हैं जो डेली टेस्ट देते हैं। देखो डेली टेस्ट देना इज नॉट एडवाइजेबल। अगर आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज है और आपके पास बहुत टाइम है तो डेली टेस्ट दीजिए, वरना टू और मैक्सिमम थ्री टेस्ट पर वीक, लेकिन देना जरूर है। उसके बाद है देखिए यूपीएससी प्री की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, चार महीनों में घबराहट बहुत होती है कि हमें सारा कुछ याद रहेगा या नहीं रहेगा। उसका सॉल्यूशन मैंने लिख दिया है कि कट ऑफ इतनी कम होती है, कट ऑफ लास्ट ईयर इतनी थी, मैं इसको मैक्सिमम मान के चलता हूं इट विल बी रफली 110 टू 120। मुझे नहीं लगता है कभी भी, this is the general category cut off, but even if it goes to higher side in some years, but it can never go up beyond 120। 120 का मतलब है 60 क्वेश्चन सही। तो मुझे लगता है आपका फोकस अगर सही है, अगर आपने प्रायोरिटी एरियाज को अच्छे से कवर किया है, तो आपका प्री होना कितना आसान है। 92 पे जनरल कैटेगरी, ओबीसी एससी एसटी का थोड़ा और कट ऑफ कम जाएगा। इसलिए आपको मोटिवेशन ये रखना है कि हमें जो भी एरियाज कर रहे हैं बस वो अच्छे से करें, 100% होगा। उसके बाद है क्योंकि सिलेक्शन ना होने का जो लास्ट पॉइंट है ना, एग्जाम के दिन बहुत लोगों को बहुत कुछ आता है, पर क्या करते हैं, एक तो मैंने लिखा है एवरी स्टेटमेंट केयरफुली। कई बार यूपीएससी का जो ऑप्शन होता है या फिर क्वेश्चन होता है, उसमें वो पूरी स्टेटमेंट लेंथी स्टेटमेंट होती है और उसमें लास्ट में वो एक वर्ड को घुमा देते हैं। For example definition of IMR, अब definition of IMR infant mortality rate, लेकिन वो लास्ट में या तो चाइल्ड लिख देंगे या तो इन्फेंट का एज का जो नंबर है जीरो टू वन उसको चेंज कर देंगे। इसका मतलब है पूरी स्टेटमेंट को लास्ट तक पढ़ना है। यूपीएससी में पूरा स्टेटमेंट में कई बार एक वर्ड को चेंज करते हैं वो। और दूसरा ऑल स्टेटमेंट्स पढ़नी है। कई बार क्या होता है आपको पहला ऑप्शन या दूसरा ऑप्शन भी सही लगता है, लेकिन यूपीएससी में फोर्थ ऑप्शन भी कई बार बहुत ज़्यादा सही होता है। और कई बार ऐसा आंसर पूछते हैं वो most appropriate, not not correct और रॉन्ग। चारों ऑप्शन अप्रोप्रिएट है पर इन चारों में मोस्ट अप्रोप्रिएट क्या है, इसलिए आपको चारों स्टेटमेंट पढ़नी है, तभी आप आंसर दे पाएंगे। और जो मैंने सिक्स टाइम्स प्रीलिम्स निकाला, मैं जिस स्ट्रैटेजी को फॉलो करता था वो था ये, क्योंकि जब आपके पास चार ऑप्शन होते हैं तो कई बार कंफ्यूजन होता है कि क्या दो ऑप्शन में कंफ्यूजन हो रहा है सपोज, लेकिन सबसे पहले वो काम करो कि जो ऑप्शन आपको हंड्रेड परसेंट पता है ये गलत है, उन दो को एलिमिनेट कर दो। उसके बाद जो दो बचते हैं उनमें कोशिश करो थोड़ा और दिमाग लगाने की, और फिर अगर नहीं होता है तो एक कैलकुलेटेड गेस भी लगाना चाहिए। क्यों लगाना चाहिए? गेस लगाने से अगर आपने 90 प्लस अटेम्प्ट किए, 90 प्लस अटेम्प्ट में मुझे ऐसा लगता है अगर 95 अटेम्प्ट्स हैं और माइनस थर्टी रॉन्ग है तो भी आपका स्कोर 65 माइनस टेन यानी 55 तब भी आएगा, तब भी 110 इसका स्कोर आएगा। तो आपको गलतियां तो होंगी, 30 गलत होंगे, लेकिन जब ज़्यादा अटेम्प्ट होते हैं कब, जब आप ऑलरेडी एलिमिनेट कर चुके हैं। तो आप कुछ लोगों की आपकी स्ट्रैटेजी होगी जितने क्वेश्चन हमें आते हैं उतने ही करने हैं। आप एक काम करिए, कुछ टेस्ट सीरीज आप मेरी जो ट्रिक्स हैं उनके हिसाब से करके देखिए, अगर आपको फ़ायदा होता है तो फिर मेन एग्जाम में भी करिएगा। जितने क्वेश्चन आपको आते हैं अगर आप सिर्फ उतने ही अटेम्प्ट करेंगे तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपका सिलेक्शन नहीं होगा, क्योंकि फाइनल क्वेश्चन आपको 40-50 से ज़्यादा आते ही नहीं होंगे और उनमें भी कुछ गलती हो जाएगी। इसलिए जो आपको आधे अधूरे आते हैं, जिनके दो ऑप्शन पता है, जिनके एक ऑप्शन पता है कि गलत है, उनको भी अटेम्प्ट करना चाहिए। अगर आप पॉजिटिव माइंड के साथ, इस प्रायोरिटी के साथ और अभी से लगेंगे, अभी से, तो आपकी हंड्रेड परसेंट प्रीलिम्स क्लियर होगा। No one can stop you, right. चलिए, थैंक यू वेरी मच।